हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। Welcome है आपका निशु जायका एंड vlog में। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही soft टेस्टी idli की रेसिपी और चटनी की रेसिपी दोनों साथ में। मैं कैसे अपने घर पर बनाती हूँ वो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करूँगी, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे मैंने लिया है आधा किलो चावल, 500 ग्राम चावल लेना है और 500 ग्राम आपको उड़द वाली दाल लेना है और दोनों को आपको रात भर के लिए भिगोकर रख देना है। इस तरह से पानी में डालकर छोड़ देना है। कम से कम आप छः से आठ घंटे तक इसे छोड़ दें पानी में डालकर। और फिर आपको आठ घंटे के बाद इसे अच्छे से तीन से चार पानी से हाथों से मसल कर धोकर साफ़ कर लेना है। उसके बाद चलिए चटनी के लिए मैंने यहाँ पे लिया है सौ ग्राम मूंगफली और पचास ग्राम चने की दाल। इसको आपको मीडियम फ्लेम पे दो से ढाई मिनट तक इसे भून लेना है, ज़्यादा नहीं भूनेंगे। और फिर हम इसमें पानी डालकर एक से डेढ़ घंटे के लिए रख देंगे। सो, यहाँ पे आपको इस तरह से भिगो कर रख देना है। तो चलिए अब हम बैटर को ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमने चावल और दाल को रात भर के लिए छोड़ दिया था उसको हम अच्छे से साफ़ करके और ग्राइंड करके बैटर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे बैटर तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे दो से ढाई चम्मच नमक स्वाद के अनुसार और दोनों बैटर को मिक्स कर ले एक साथ। और फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर थिक बैटर तैयार कर लेंगे और इसे ढककर दो से ढाई घंटे के लिए रख देंगे, जिससे हमारी idli सॉफ्ट और fully fully बनेगी। तो चलिए अब हम चटनी तैयार करते हैं। तो चटनी के लिए मैंने लिया है मूंगफली और चने की दाल, दोनों को भिगो कर रखा था। फिर हमने लिया है तीन हरी मिर्च, पाँच से छः लहसुन कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा और सबको अब हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक एक से डेढ़ चम्मच। तो चलिए अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो चटनी हमारी ग्राइंड हो गई है और अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो इसके लिए आपको लेना है चार चम्मच सरसों का तेल, थोड़ा सा करी पत्ता और एक से दो लाल मिर्च और एक चम्मच सरसों। अभी मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला है। और इस तरह से आपको तड़का लगा देना है। तो चटनी हमारी तैयार हो गई है। अब चलिए हम idli बनाते हैं। तो यहाँ पे आपको डालना है idli वाली स्टैंड या कुकर आपको लेना है idli वाली, और इस तरह से idli स्टैंड में आपको अच्छे से तेल लगा देना है, आप देख सकते हो। और मेरे हाथों में मेहंदी लगी हुई थी जो अभी निकल रही है, इसलिए इस तरह की आ, इस तरह से मेरा हाथ आपको लग रहा है। और चलिए अब हम तेल अच्छे से उसमें लगा लिया है और अब हम इसमें डाल देंगे idli का बैटर। तो आप अच्छे से idli स्टैंड में तेल लगाएं और फिर हम इस सारे मोल्ड को फिल कर लेंगे बैटर से।
तो इस तरह से आपको सारे idli मोल्ड को आपको भर लेना है idli बैटर से। तो इस तरह से आपको देख सकते हैं यहाँ पे इस टाइप की कंसिस्टेंसी रखनी है। और यहाँ पे आपको कुकर में आधा ग्लास पानी डालकर और फिर आपको रख देना है। मीडियम फ्लेम पे आपको 15 से 20 मिनट के लिए इसे कुक कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो idli हमारी पक गई है। 20 मिनट के बाद हमने इसे बंद कर दिया था और फिर 10 मिनट के लिए छोड़ दें और फिर आप इसे खोल लें। अब हम इसे निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हो बहुत ही ये idli हमारी बहुत ही सॉफ्ट बनी है एंड बहुत ही इजीली ये निकल रही है, आप देख सकते हो। सो इसी तरह से हम सभी idli को निकाल लेंगे और जब आप इसे खोलें तो इसमें चाकू डालकर देख लें कि idli हमारी अच्छे से कुक हुई है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अगर आपकी चाकू साफ़ निकलेगा तो आपकी idli बहुत अच्छे से कुक हो गई है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हम सभी idli को निकाल लेंगे और गर्मा गर्म चटनी के साथ और सांभर भी आप बना सकते हो, इसके साथ सर्व करें। तो आप देख सकते हैं बहुत ही soft and fully fully idli हमारी तैयार है। यहाँ पे हम डालेंगे चटनी और चटनी के साथ गर्मा गर्म इसका मज़े लें। सो आप इस तरह से बहुत ही ईजिली घर पर soft idli और चटनी बना सकते हो। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कैसी लगी ये मेरी रेसिपी नीचे कमेंट कीजिएगा और पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल बटन ज़रूर दबाएं जिससे कि मेरी न्यू वीडियो का अपडेट आपको मिलती रहे। और शेयर भी कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। Bye bye.